Shubman Gill टेस्ट क्रिकेट में लगातार फ्लॉप होते दिख रहे हैं। गिल को लगातार मौके दिए जा रहे हैं, जिसे वो भुना नहीं पा रहे हैं। अगर आप गिल की पिछली दस टेस्ट पारियां देखेंगे तो आपके मन में सीधा सवाल पैदा होगा कि आखिरी उन्हें लगातार मौके क्यों दिए जा रहे हैं। पिछली दस टेस्ट पारियों में गिल के बल्ले से कोई अर्धशतक भी नहीं निकला है। इन दिनों इंग्लैंड के खिलाफ खेली जा रही पांच मैचों की टेस्ट सीरीज के पहले मुकाबले की पहली पारी में भी गिल फ्लॉप दिखे। इससे पहले दक्षिण अफ्रीका दौरे पर भी गिल टेस्ट में फुस दिखाई दिए थे। बीती दस पारियों में गिल सिर्फ एक बार तीस रनों का आंकड़ा पार कर सके हैं। अब सवाल ये उठता है कि आखिर कब तक फ्लॉप गिल को ऐसे ही मौके दिए जाते रहेंगे। विदेशी के साथ साथ गिल घरेलू सरजमी पर भी फ्लॉप होते दिख रहे हैं। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज से पहले भारत ने दक्षिण अफ्रीका दौरे पर दो टेस्ट खेले थे। अफ्रीका के खिलाफ दो मैचों की चार पारियों में गिल ने क्रमशः दो, छब्बीस, छत्तीस और दस रन बनाए थे। इसके बाद इंग्लैंड के खिलाफ खेले जा रहे पहले मुकाबले की पहली पारी में गिल सिर्फ तेईस रन स्कोर कर आउट हो गए। भारत को इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है। बीसीसीआई ने सिर्फ शुरुआती दो टेस्ट के लिए ही टीम इंडिया ऐलान किया था। ऐसे में अब सवाल उठता है कि क्या गिल को आखिरी तीन मैचों के लिए टीम से बाहर कर दिया जाएगा? तो इसका जवाब गिल खुद दे सकते हैं, और वो कैसे? अब अगर गिल पहले मैच की दूसरी पारी और दूसरे टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो उन्हें आखिरी तीन मैचों के लिए चुना जाएगा। अगर वो अच्छा परफॉर्म करने में नाकाम रहते हैं तो गिल को आखिरी टेस्ट से बाहर भी किया जा सकता है। अब गिल का प्रदर्शन और सिलेक्टर्स का फैसला देखना दिलचस्प होगा। बता दें कि गिल ने दिसंबर दो हज़ार बीस में टेस्ट डेब्यू किया था, जब से लेकर अब तक उन्होंने बीस रेड बॉल मुकाबले खेल लिए हैं। इन मैचों की सैंतीस पारियों में बैटिंग करते हुए उन्होंने तीस दशमलव पाँच आठ की औसत से एक हज़ार चालीस रन बना लिए हैं। इस दौरान उन्होंने एक सौ अट्ठाईस रनों के हाईएस्ट स्कोर के साथ दो शतक और चार अर्धशतक लगाए हैं।